आज हम देखने वाले हैं लाइम यानी लाइम इस्टोन और चूना पत्थर जिसे कहते हैं बेसिक सिविल इंजिनियरिंग के लिए यूनिट बन में ए बिल्डिंग मटेरियल्स हैं लाइम इस्टोन क्या हुता है और यह कैसे बनता है इसके क्लासिफिकेशन और टेस्ट आज हम पढ़ने वाले हैं तो सबसे पहले देखते हैं लाइम इस्टोन को चुना पत्तर कहते हैं और आज एक विल्डिंग मटेरियल है इसकी डेफिनेशन होती है इस प्रडूस्ट के जमाने में building construction के लिए building material की रूप में यूज होता था और the lime is not available in nature in free state तो lime जो है free state में available नहीं होता इसे बनाया जाता है lime की definition आप इस तरीके से भी लग सकते हैं due to warning of lime stone the moisture of CO2 gas are removed the remaining product is known as lime lime तो क्या होता है जब lime stone को जला दिया जाता है और इसमें से moisture और CO2 gas को remove कर दिया जाता है तो जो product बनता है हमारे पास वहता है lime stone इसे lime कहते हैं इसके बाद दिखते है classification of lime तो lime को कितने भागों में बंटा गया है lime को तीन टाइपस में बाटा गया है classified किया गया है पहला जो हमारे पास टाइप है वह फैट lime तो इसे जो है कैसे बनाया जाता है calculation करके बनाया जाता है pure lime stone को और इसमें पांच परसेंट से जादा impurities नहीं पाई जाती विट इस प्यूर वाइट इन कलर और यह कलर में प्यूर भाइट होता है इट सेट स्लोली इन दा प्रेजेंस ओफ यह तो यह जो है स्लोली सेट होता है यानि बहुत दीमी से यह सेट हो जाता है और यह क्यों पस्तिती में है दूसरा हमारे पास classification में है hydraulic lime hydraulic lime क्या होता है this lime contains clay and some amount of ferrous oxide तो यह जो है clay और कुछ मात्रा में clay यानि मिट्टी और कुछ मात्रा में ferrous oxide से मिलकर बनता है hydraulic lime is divided into the following three categories यह three categories में divided है फैबली hydraulic lime मोडेव रिटी hydraulic lime और imminently hydraulic lime तो यह क्या होता है के लिए के contact पर आधारित होते हैं यानि मिट्टी की percentage पर यह होते हैं जब पांस से दस परसेंट मिट्टी इसमें होगी तो यह फैबली hydraulic lime कहलाएगा और मोडेव रिली कभ कहलाएगा जब 11 से 20 परसेंट मिट्टी होगी और imminently hydraulic lime होगा जब 20-30 परसेंट इसमें मिट्टी अवेलबल होगी इसवाद इस लाइम कें सैट अंडर वाटर एंड इंद इंधिक वाल्स देयर वेर्दा वेर इस दो फ्री सर्कूलेशन ओफ लाइम तो य मिट्टी की 30% से ज़्यादा मातर इसमें होती है इसलिए इसे impure lime कहते हैं नेक्स्ट है uses of lime इसके क्या क्या उपयोग होते हैं तो सबसे पहले used of making mortar यह mortar बनाने के लिए use of plastering, used of white washing, used of soil stabilization और used of refractory material और इंद प्रेपरेशन ओफ लाइम कंक्रेट दोए हैं इसके use इसके बाद दिखते हैं test of lime, इसके बाद दिखते हैं test of lime, तो test of lime क्या क्या होते हैं तो तीन test हम इसके perform कर सकते हैं, पहला test है हमारे पास soundness test, this test is done to find the disintegration of the lime sample, और this test is performed by leak chat release apparatus, तो एक इस प्रकार का जो है apparatus या instrument होता है, leak chat release नाम का, इससे soundness test होता है lime का, इसके बाद नेक्स्ट है visual test, यानि हम इसे देखकर इसका test कर सकते हैं, this is performed for physical appearance of lime, तो यह physical appearance के लिए test किया जाता है, क्यांसे test करेंगे, इसका if color is white, तो इसका color white होता है, और its source fat lime, अगर इसका color white होता है, तो यह fat lime को represent करता है, next chemical test, chemical test, this test gives an idea about two cementation value and hydraulic properties of lime sample, तो इससे क्या पता चलता है, cementation value पता चलती है और hydraulic properties lime की पता चलती है, अज की वीडियो में हमने देखा lime क्या होता है, तो building construction and elements के लिए, यह most important topic है, basics will का, तो वीडियो पसंदा है, तो लाइक करें, और ऐसे वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, मिलते अगले वीडियो में